नए साल यानी 2019 के आगमन में कुछ ही शेष बचे हैं और साल 2018 खत्म होने जा रहा है। सभी लोग 2019 का स्वागत करने के लिए तैयार हैं। हर कोई नए साल में खुशहाली और तरक्की की उम्मीद कर रहा है। ऐसे में अगर नए साल की शुरुआत में कुछ उपाय कर लिए जाएं तो पूरा साल शुभ हो जाएगा। साल का पहला दिन अगर शुभ हो जाए तो पूरा साल ही अच्छा हो जाता है। बहुत से लोग साल के पहले दिन एक जनवरी को शुभ बनाने के लिए अधिकतर लोग मंदिर जाते हैं, पूजा पाठ करते हैं। ऐसे में अगर नए साल की शुरुआत में कुछ अचूक उपाय कर लिए जाएं तो पूरा का पूरा साल ही शुभ हो जाएगा। वहीं आज हम आपको बताएंगे कि साल के पहले दिन कौन से उपाय करने से आपका भाग्य अच्छा बन जाएगा और पूरा साल भी अच्छा गुजरेगा। नौकरी में कामयाबी के लिए करें ऐसा। साल की शुरुआत में अगर नौकरी और व्यापार में बरकत चाहिए तो उगते हुए सूर्य को तांबे के बर्तन में जल, गुड़ और सिंदूर मिलाकर अर्पित करें। यह उपाय आपकी नौकरी में कामयाबी के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। भरे तांबे के लोटे में पानी। घर में सुख समृद्धि को बढ़ने के लिए जान लीजिए पहला उपाय यह है कि तांबे के लोटे में पानी भरें और उसमें थोड़ा सा केसर भी डाल लें। इसके बाद यह पानी शिवलिंग पर चढ़ा दें। जल चढ़ाते वक्त ओम महादेवाय नमः मंत्र का जाप 108 बार करें। आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए उपाय। आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए चांदी का एक लोटा लें और फिर उसमें कच्चा दूध भर दें। वही इसके बाद दूध में शंकर, दही, घी, शहद मिलाए लें। यह पंचामृत शिवलिंग पर चढ़ाएं और मंत्र ओम रुद्राय नमः का जाप 108 बार अवश्य ही करें। आपको सफलता प्राप्त होगी।